नमस्कार दोस्तों, अगर आप एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर या वीडियोग्राफर हैं या फिर आप अपने शौक के लिए फोटोग्राफी या वीडियोग्राफी करते हैं और आप एक नया कैमरा खरीदना चाहते हैं तो आपके मन में ये सवाल ज़रूर उठता होगा कि क्या मैं dslr खरीदूं या फिर मैं mirrorless कैमरा की तरफ जाऊँ। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये समझाने का प्रयास करूँगा कि आपके लिए कौन सा कैमरा ज़्यादा उपयोगी रहेगा। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे कि dslr क्या होता है, mirrorless कैमरा क्या होते हैं और dslr कैमरा और mirrorless कैमरा के मेजर डिफरेंसेस क्या-क्या हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि dslr कैमरा क्या होता है। dslr का फुल फॉर्म है डिजिटल सिंगल लेंस रिफ्लेक्स। इसको हम लोग डिजिटल एसएलआर भी बोलते हैं। अब आपके मन में यह सवाल उठ रहा होगा कि डिजिटल एसएलआर और एसएलआर में क्या अंतर है। दोस्तों, एसएलआर कैमरा से हम लोग जो फोटो लेते हैं वो कैमरा रोल में सेव होती है और कैमरा रोल की कुछ कैपेसिटी होती है। इसके बाद वो फुल हो जाता है। अब अगर आपको और फोटोग्राफ्स क्लिक करनी है तो आपको नया रोल अपने कैमरे में डालना होगा। अब अगर हम dslr को देखते हैं तो dslr क्या है, वो एसएलआर का अपग्रेड वर्जन है। dslr में आप उसकी कैपेसिटी के अनुसार आठ जी बी, सोलह जी बी, बत्तीस, चौंसठ, एक सौ अट्ठाईस या उससे ज़्यादा का मेमोरी कार्ड इंसर्ट कर सकते हैं। dslr की मदद से आप किसी भी फोटो पर जल्द एक्शन भी ले सकते हैं। आप फोटो को सेव कर सकते हैं, आप अपने फोटो या वीडियो को डिलीट कर सकते हैं या फिर आप उनको सेंड भी कर सकते हैं। लेकिन ऐसा आप एसएलआर कैमरे में नहीं कर सकते थे। अब बात करते हैं कि dslr कैमरा काम कैसे करता है। dslr में हम लोग अपनी फोटो को कंपोज करने के लिए व्यू फाइंडर का इस्तेमाल करते हैं। ये view finder optical view finder होता है। यहाँ पर आपको एक ग्राफिक दिख रहा होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो लाइट है वो लेंस के भीतर से होते हुए रिफ्लेक्स मिरर पर टकराती है। ये जो मिरर है ये कैमरे के भीतर 45 डिग्री पर रहता है। इसके बाद यही मिरर लाइट को मोड़कर ऊपर बैठे एक पेंटाप्रिज्म पर ले जाता है।
पेंटाप्रिज्म का काम इस नीचे से आने वाली रोशनी को सीधा करके बाहर लगे व्यू फाइंडर पर ले जाना होता है, जिससे हमें सीन को कंपोज करने में सहायता मिल सके। अब जैसे ही हम लोग शटर बटन को दबाते हैं, तभी मिरर और फिर शटर का पर्दा ऊपर की ओर उठ जाते हैं, जिससे लेंस में आती हुई लाइट अब सीधा जाकर इमेज सेंसर पर टकराती है और फ़ोटो खिंच जाती है। जब तक शटर उठा रहेगा, तब तक सेंसर एक्सपोज होता रहेगा और जैसे ही शटर गिरेगा, तब रिफ्लेक्स मिरर वापस अपने स्थान पर आ जाएगा। अब अगर हम लोग बात करते हैं कि मिररलेस कैमरा क्या होते हैं, जैसे नाम से ही आपको लग रहा होगा, मिररलेस कैमरा में मिरर नहीं होता है। इन कैमरा में लाइट सीधा सीधा सेंसर पर फॉल करती है और सेंसर जो भी इंफॉर्मेशन को कैप्चर करता है, वो उसको इलेक्ट्रॉनिकली व्यू फाइंडर पर सेंड कर देता है। और अब जब हम लोग क्लिक करेंगे तो वो इंफॉर्मेशन कैप्चर हो जाती है। दोस्तों, कुछ साल पहले तक मार्केट में dslr कैमरा की मोनोपोली हुआ करती थी। जितने भी प्रोफेशनल फोटोग्राफर या वीडियोग्राफर है, उनकी फर्स्ट चॉइस dslr कैमरा ही रहता था। मिररलेस कैमरा भी मार्केट में अवेलेबल थे, लेकिन वो काफ़ी लिमिटेड थे। आज मार्केट बदल चुका है। आज मार्केट में कई प्रोफेशनल मिररलेस कैमरा अवेलेबल हैं और अब इन्होंने dslr की मोनोपोली को काफ़ी हद तक ख़त्म कर दिया है। अगर ये समझा जाए कि आने वाला टाइम मिररलेस कैमरा का है तो वो अतिशयोक्ति नहीं होगी। तो अब देखते हैं dslr कैमरा और मिररलेस कैमरा में क्या-क्या डिफरेंसेस हैं और इन दोनों के क्या एडवांटेज और डिसएडवांटेज हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूँ दोनों कैमरे के व्यू फाइंडर के बारे में। सभी dslr ऑप्टिकल व्यू फाइंडर का प्रयोग करते हैं, जो फोटो कंपोज करने में धीमा होता है, क्योंकि असली सीन और खींचे हुए फोटो में कुछ अंतर हो जाता है। इसका मतलब यह है कि जैसा हम व्यू फाइंडर पर देखते हैं, फोटो वैसी नहीं आ पाती। आपने देखा होगा कई बार आपकी फोटो अंडर एक्सपोज या फिर ओवर एक्सपोज हो जाती है। लेकिन many photographers still prefer an optical view for its clarity, natural look and lag free viewing. इसके विपरीत मिररलेस कैमरों में इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर होता है, जिससे फोटो एकदम वैसी ही आती है जैसा हम व्यू फाइंडर या एलसीडी स्क्रीन पर देखते हैं। ऐसा इसलिए होता है दोस्तों क्योंकि ईवीएफ का सीधा संबंध सेंसर से होता है और बीच में पेंटाप्रिज्म या मिरर की जरूरत नहीं पड़ती। ईवीएफ में हम लोग लाइव हिस्टोग्राम भी देख सकते हैं, जो काफी यूजफुल होता है, लेकिन ऑप्टिकल व्यू फाइंडर में ऐसा होना संभव नहीं है।
अब अगर दोनों कैमरा के साइज़ और वेट के बारे में बात करें, दोनों कैमरा के साइज़ और वेट के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस भी हैं। अगर आप हैवी लेंसेज यूज़ करते हैं, जैसे सत्तर दो सौ, पाँच सौ एम एम तो dslr की बॉडी ज़्यादा अच्छे से लेंस को सपोर्ट करती है। हैंडल शूट करते वक्त बैलेंसिंग सही रहती है। लेकिन mirrorless कैमरा की बॉडी लाइट वेट होने से अगर आप उसमें हैवी लेंस अटैच करते हैं तो हैंडल शूट करते वक्त बैलेंस इतना सही नहीं बनता और अगर आपके हाथ बड़े हैं तो आपको बैलेंस करने में काफ़ी दिक्कत आ सकती है। लेकिन अगर आप ट्रैवल वीडियोस बनाते हैं या आपके शूट में काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल होता है या अगर आप एक वेडिंग फ़िल्म मेकर हैं तो आपको लाइट इक्विपमेंट्स चाहिए होते हैं जिनको आप आसानी से कैरी कर सके। तो इस केस में आप mirrorless कैमरा को चूज़ कर सकते हैं। अगर हम लोग बात करते हैं इमेज सेंसर की, तो सेंसर काफ़ी डेलिकेट पार्ट होता है किसी भी कैमरे का। सेंसर को हमें धूल मिट्टी पानी से प्रोटेक्ट करना होता है। dslr में जब हम लोग लेंस को चेंज करते हैं तो मिरर सामने आके सेंसर को प्रोटेक्ट कर लेता है, लेकिन काफ़ी सारे mirrorless कैमरा में लेंस चेंज करते हुए सेंसर पूरी तरीके से एक्सपोज हो जाता है, जिससे सेंसर में डस्ट पार्टिकल घुसने का खतरा बना रहता है। अब दोस्तों, दोनों कैमरा के लिए कितने लेंस अवेलेबल हैं इस बारे में चर्चा करते हैं। अगर dslr कैमरा के बारे में बात करें तो both Canon and Nikon have a massive lens range for every job और थर्ड पार्टी लेंसेज भी dslr कैमरास के लिए काफ़ी ज़्यादा अवेलेबल हैं। अगर mirrorless कैमरा की बात करें तो पिछले दो तीन सालों से सोनी, पैनासोनिक और ओलंपस ने भी अपने mirrorless लेंसों में अच्छा खासा इजाफा किया है, पर dslr की तुलना में अभी भी mirrorless कैमरा काफ़ी पीछे है। अब बात करते हैं ऑटोफोकस के बारे में। ज़्यादातर dslr में फेस डिटेक्शन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है। इसकी वजह से आपका जो फोकस है वो काफ़ी फास्ट होता है। दूसरी तरफ ज़्यादातर mirrorless कैमरा में कॉन्ट्रास्ट बेस्ड डिटेक्शन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है, जिससे फोकस प्राप्त करने में लेंस हंटिंग की समस्या आती है, खासकर सब्जेक्ट ट्रैकिंग के दौरान। लेकिन अब जो एडवांस mirrorless कैमरा मार्केट में आ रहे हैं उनमें हाइब्रिड फोकसिंग सिस्टम का यूज होने लगा है। इसके कारण इन कैमरे का ऑटोफोकस अब काफी फास्ट हो चुका है। सोनी के mirrorless कैमराज में आई ऑटोफोकस टेक्निक का इस्तेमाल होता है, जिसने एक नया स्टैंडर्ड सेट कर दिया है।
अगर दोनों कैमरे की बैटरी के बारे में बात की जाए तो mirrorless की तुलना में dslr कैमरा की बैटरी काफ़ी ज़्यादा चलती है। ऐसा इसलिए क्योंकि mirrorless कैमरा में इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर और स्क्रीन को कंटिन्यूअस पावर की ज़रूरत पड़ती है। अगर हम लोग दोनों कैमरा के वीडियो फीचर की बात करें तो हम देखेंगे mirrorless कैमरा में आपको वीडियो के काफ़ी ज़्यादा फीचर मिलते हैं। ऑलमोस्ट सारे mirrorless कैमरा में आपको 4K का ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन कई dslr अभी भी ऐसे हैं जिसमें सिर्फ फुल एचडी तक की ही रिकॉर्डिंग हो सकती है। इसके अलावा काफ़ी सारे mirrorless कैमरा में आपको इनबिल्ट इमेज स्टेबलाइजेशन मिलता है, लेकिन ज़्यादातर dslr में कुछ लेंसेज में ही आपको इमेज स्टेबलाइजेशन की सुविधा मिलती है। और अंत में मैं ये कहना चाहूँगा कि कैमरा लेने के लिए सबकी ज़रूरतें अलग-अलग होती हैं। आगे निर्णय आप पर है कि इन दोनों में से आप किसके साथ जाना चाहते हैं। तो आज के लिए दोस्तों सिर्फ इतना ही। धन्यवाद।